दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो उन सभी के लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर जरूर चेकआउट करें। और आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, ताकि वहाँ पर सभी आपको पीडीएफ, सभी लिंक्स अवेलेबल हो जाए। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं THDC India limited की तरफ से नई वैकेंसी सही है उसके बारे में। काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है, कोई भी फीस आपके लिए यहाँ पर नहीं रखी गई है। यदि आप फ्रेशर है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किसी प्रकार का एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा गया है। दोस्तों, मैं आपके साथ फुल डिटेल शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में, तो आप बने रहिए वीडियो के एंड तक ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा इनका Official Notification. ये नोटिफिकेशन एक नवंबर को आ चुका है और इसकी जो लास्ट डेट होने वाली है वो तीस नवंबर होने वाली है। ये आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिसशिप होने वाली है दोस्तों। काफ़ी बढ़िया रिक्रूटमेंट है, क्योंकि आपको यदि इसमें अप्रेंटिसशिप करना है, ट्रेनिंग करना है, तो आपके पास यहाँ पर अच्छा मौका है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं computer operator and programming assistant के लिए नंबर ऑफ वैकेंसी 26 है, ठीक है। स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पर 26 वैकेंसी है, वायरमैन के लिए 5 वैकेंसी है, फिटर के लिए 7 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिशियन के लिए 19 वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए 4 वैकेंसी है, वेल्डर के लिए 2, मैकेनिक के लिए भी यहाँ पर 2 है, मैकेनिक मोटर व्हीकल के लिए भी यहाँ पर 2 वैकेंसी का क्राइटेरिया रखा हुआ है, मैकेनिक अर्थ मूविंग मशीनरी के लिए यहाँ पर 2 वैकेंसी है, ठीक है ना। Are and M के लिए यहाँ पर 2 वैकेंसी है, मैकेनिक के लिए भी यहाँ पर 3 वैकेंसी है। तो नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर 100 है। यदि आपने टेंथ के साथ आईटीआई पास किया हुआ है 2017 में, 2018 में, 2019 या 2020 या 2021 में पास आउट होने वाले हैं, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपके यहाँ पर एक साल की ट्रेनिंग होने वाली है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आपकी एक साल की ट्रेनिंग होगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं, और आपको यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन भी दिया जाने वाला है। तो बढ़िया नोटिफिकेशन है, इसमें आप जरूर से अप्लाई कीजिएगा, ठीक है ना। इसमें सिर्फ सिर्फ आईटीआई वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो मिनिमम एज रखी गई है वो अट्ठारह साल रखी गई है, मैक्सिमम में थर्टी ईयर्स रखी गई है, ठीक है ना। 1961 एक्ट के थ्रू आपकी यहाँ पर अप्रेंटिसशिप होने वाली है, ठीक है। आपको यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। फॉर्म को फिल करते समय आपको कौन कौन से सर्टिफिकेट्स लगाने हैं ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पर बता रखा है। कास्ट सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, ठीक है ना, ये आपकी जो टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट है, आईटीआई का सर्टिफिकेट, ये सब चीज़ आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है ना दोस्तों। तो यदि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम लगती है, कोई क्वेरी रहती है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर सभी दोस्तों को रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको अप्लाई किस तरीके से करना है। दोस्तों, अप्लाई करने के लिए आपको apprenticeship India dot O R G की वेबसाइट पर विजिट करना है। ये सभी लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और आप चाहते हैं कि आपको पीडीएफ और इसकी जो Official Website है सब कुछ आपको मिल जाए, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मैं वहाँ पर सभी चीज़ें अपडेट करता रहता हूँ, तो आप यहाँ पर सारी चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है ना। अब हम बात कर रहे हैं कि आपको किस तरीके से सारी चीज़ों को करना है। दोस्तों, इनके एप्लीकेशन फॉर्म को आपको डाउनलोड करना है और दिए गए एड्रेस पर आपको सेंड कर देना है, ठीक है ना। आपको अप्लाई तो वहाँ पर करना ही है, साथ में आपको इनको ऑफलाइन भी सेंड करना है। ये रहा इनका ऑफिशियल पूरा एप्लीकेशन फॉर्म। इस फॉर्म को फिल करके सारे डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके आपको इनको दिए गए एड्रेस पर सेंड कर देना है। तो I think दोस्तों आपको आज की ये पूरी वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें और आप चाहते हैं कि आपको डेली बेसिस पर इस तरीके की नोटिफिकेशन मिलते रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर सकते हैं। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.